तो ये वाला क्वेश्चन देखो प्यारे बच्चों कि इस क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है। इसमें ये कहा जा रहा है कि अगर एक लाइट रे है जो कि ट्रेवल डिस्टेंस एक्स वन, ठीक है ना, एक्स, यहाँ से देखो ये लाइट रे है, travel distance x and time T one in air, और यहाँ से दूसरी कहानी स्टार्ट हो जाती है, और यहाँ से ten x and time T two in denser medium, तो क्रिटिकल एंगल निकालना है। तो 2023 में आया हुआ क्वेश्चन है जो कि एक सस्ता आसान क्वेश्चन है और लास्ट ईयर ही आया था, अभी 2024 चल रहा है। तो अगर तुम यहाँ से देखोगे तो क्रिटिकल एंगल कब बनता है, अगर ये लाइन ऑफ इंटरफेस है जो दो मीडियम को अलग करती है बच्चों इस, ठीक है, तो अगर तुम देखोगे तो क्रिटिकल एंगल तब बनता है जब लाइट रे डेंसरर से हमेशा रेयरर में जाती है, डेंसरर से रेयरर में जाती है, और क्रिटिकल एंगल के केस में जो लाइट रे है वो इंटरफेस से होके जाएगी, ठीक है। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर मैं इसको रीड्रॉ करूं ऐसे, तो क्रिटिकल एंगल के केस में ये जो लाइट रे है वो ऐसे इंटरफेस से होके पास हो जाएगी, ठीक है ना। तो अगर ये वाली एंगल है थीटा सी क्रिटिकल एंगल है, तो इस वक्त ये वाला रिफ्रैक्शन एंगल 90 होता। आई होप कि इतना तो आपको पता होगा ही होगा। तो अगर तुम देखोगे तो जो रेयरर है, एयर जो है वो रेयरर है, तो एयर रेयरर है क्योंकि इससे रेयरर तो पॉसिबल नहीं है, मतलब वैक्यूम है। तो और ten x in denser medium, तो डेंसरर मीडियम इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स एन वन मान लेता हूँ, इसका मैं एन टू मान लेता हूँ, ठीक है। और इसमें स्पीड वी वन मान लेता हूँ लाइट की, इसमें स्पीड वी टू मान लेता हूँ, ठीक है, समझ में आ रहा है। और इसमें टाइम टी वन लगा है, इसमें टाइम टी टू लगा है। तो सबसे पहले जो पॉइंट पी है, पॉइंट पी पे स्नेल्स लगा दो। स्नेल्स लॉ कैसे लगाते हैं, म्यू साइन थीटा का प्रोडक्ट कांस्टेंट होता है, ठीक है। तो अगर म्यू साइन थीटा का प्रोडक्ट कांस्टेंट होता है तो ये mu multiplied by sine theta C और is equal to one multiplied by sine ninety, ठीक है, एंगल ऑफ इंसिडेंस। तो यहाँ से साइन थीटा सी की जो वैल्यू आ जाएगी वन अपान यहाँ से, आ, एक मिनट, यहाँ से आ, बताया नहीं, एक्चुअली काम करते हैं, एयर को यहाँ वन नहीं लेंगे क्योंकि वन लेंगे तो यहाँ पे one N one refractive index लिए थे ना, तो यहाँ एन वन, तो ऊपर बचेगा एयर का वैक्यूम का वन होता है, तो एयर का मैं एक काम करता हूँ, कुछ कंसीडर कर लेता हूँ। तो यहाँ मैंने एयर का ले लिया एन वन, आ रहा समझ में, देखो यहाँ से ये एन वन एन टू लिए थे, तो एक काम करते हैं यहाँ से ये, ये एन टू और ये एन वन, ठीक है, साइन थीटा सी जो N one upon N two आ गया। तो जो पूछ रहा था क्रिटिकल एंगल वो आ जाएगा साइन इनवर्स Sine inverse N one upon N two के इक्वल आ जाएगा। अगर ये वाली वैल्यू तुम्हें N one upon N two की वैल्यू पता चल जाए तो ये क्वेश्चन क्या हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा। Sine inverse N one upon N two. तो N one upon N two निकालने के लिए हम सबको पता है refractive index mu is equal to C by V होती है। तो पहले मीडियम के लिए लगाएंगे तो सी अपान वी वन और दूसरे मीडियम के लिए लगाएंगे तो सी अपान यहाँ से वी टू। तो अगर तुम यहाँ से देखोगे आ, तो N one upon N two की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी V two upon V one की इक्वल आ जाएगी। और यहाँ से डिस्टेंस इज इक्वल टू होता है speed multiplied by time T. तो यहाँ से speed V is equal to distance upon distance upon distance speed multiplied distance upon time T. ठीक है, बहुत बेसिक से इसलिए बताता हूँ कि बहुत सारे बच्चों के समझ में नहीं आता है। तो यहाँ से स्पीड वी टू जो है दूसरे मीडियम में डिस्टेंस रखो, तो दूसरे मीडियम में कितनी चली थी क्वेश्चन में देखो टेन एक्स, और डिवाइड कर दूँ टाइम दूसरे मीडियम में लगा था टी टू, पहले मीडियम में का डिस्टेंस कितना चली थी एक्स, टाइम लगा टी वन, टी वन ऊपर चला गया तो एक्स एक्स यहाँ से कट गया, तो जो N one upon N two था वो आ जाएगा ten T one upon T two के बराबर आ जाएगा, that is N one upon N two. तो ये अपने पास मिल गया यहाँ से। अब तुम्हें कुछ नहीं करना है, ये वाली जो वैल्यू है N one upon N two वो अपने फर्स्ट इक्वेशन में रख देना है। तो यहाँ से पुट कर दो फर्स्ट में, पुट इन फर्स्ट, तो जो थीटा है critical angle that is sine inverse, sine inverse यहाँ से टेन टी वन अपान यहाँ से टी टू के इक्वल आ जाएगा। तो ये एक काम करते हैं, this is the theta C, मतलब ये आ जाएगा ten T two upon T one, मतलब फर्स्ट ऑप्शन अपना सही हो जाता है। Thank you.